Hey guys, क्या आप जानते हैं आप अपने android tv पर Microsoft Office, Zomato, Discord, WhatsApp जैसी काफ़ी सारी ऐप्स को इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं। ये ऐप्स ऑफिशियली android TV के प्ले स्टोर पर अवेलेबल तो नहीं है, बट हम अपने स्मार्टफोन से इन्हें साइड लोड करके इंस्टॉल कर पाते हैं। The only thing is, in apps को टीवी पर यूज़ करने के लिए आपको वायर्ड या Wireless Mouse और कीबोर्ड का यूज़ करना पड़ता है। मैं इस Mini Wireless Keyboard का यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहें तो आप किसी भी कीबोर्ड और माउस को कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इनके बारे में डिटेल में, करते हैं explore without wasting much time. Let's get into it. Number one app is Google Photos. इस ऐप से हम अपने फ़ोन के फ़ोटोज़ को बिना शेयर या कास्ट करे अपने टीवी पर देख सकते हैं। बेस्ट थिंग इज ये ऐप टीवी रिमोट से कंपेटेबल है, सो आप फोटोज़ को राइट और लेफ्ट ले जाने के लिए काफ़ी आसानी से कंट्रोल कर पाते हैं। गूगल फोटोज़ की सबसे खास बात है ये इंस्टेंटली हमारे फ़ोन के फ़ोटोज़ का बैकअप ले लेती है, सो हम अपने फ़ोन के फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को टीवी पर आसानी से देख सकते हैं। अब गूगल फोटोज़ के जितने भी फीचर्स हैं हम इस ऐप के थ्रू डायरेक्टली टीवी पर यूज़ कर सकते हैं। फोटो एल्बम क्रिएट करने से लेकर एडिटिंग टूल से फ़ोटो की ब्राइटनेस, कलर को डायरेक्टली हम टीवी पर एडजस्ट कर पाते हैं। Next app is Amazon shopping. इस ऐप से आप अपने टीवी से शॉपिंग तो कर ही सकते हैं, साथ ही हमें इसमें मिनी टीवी का ऑप्शन भी मिलता है, जिससे हम काफ़ी सारे जेनर की वेब सीरीज, मूवीज और टीवी शोज को बिना किसी ऐड के फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं अपने टीवी पर। ये सभी शोज फुल स्क्रीन मोड पर हाई क्वालिटी में प्ले होते हैं, सो आप इन शोज को 55 इनफैक्ट 65 इंच के टीवी पर भी आसानी से इंजॉय कर पाएंगे। अभी के टाइम पर व्हाट्सएप, टेलीग्राम और डिस्कॉर्ड जैसी ऐप्स काफ़ी पॉपुलर है। अब हम इन ऐप्स को अपने टीवी पर यूज़ करके मैसेजेस का रिप्लाई करने के साथ फाइल्स, डॉक्यूमेंट और वीडियोस को डाउनलोड और शेयर भी कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने डिस्कॉर्ड ऐप को भी इंस्टॉल करा एंड ये ऐप भी android TV पर काफ़ी स्मूथली वर्क कर रही थी। हमें इन ऐप्स को अपने टीवी पर इंस्टॉल करने के बाद किसी भी टाइप का लैग या जिटर नोटिस नहीं करना पड़ता। ये काफ़ी स्मूथली वर्क कर रही थी लो पावर्ड एंड्रॉयड डिवाइस पर भी। Next app is Office 365। इस ऐप से हम डॉक्यूमेंट, पीपीटी और एक्सेल शीट्स को क्रिएट और एडिट कर सकते हैं डायरेक्टली टीवी पर। सरप्राइजिंगली ये ऐप काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही थी। फ़ोन को चेंज करने से लेकर टेक्स्ट साइज को एडजस्ट करने तक सभी इसेंशियल डॉक्यूमेंट एडिटिंग टूल हम टीवी पर आसानी से यूज़ कर पाते हैं। इस ऐप का सबसे मेजर एडवांटेज है कि हम सभी टाइप के डॉक्यूमेंट्स को एडिट कर सकते हैं अपने टीवी पर। आप जीमेल या व्हाट्सएप जैसी ऐप से डॉक्यूमेंट को डाउनलोड करके एडिट करके ईजिली अपने टीवी से ही इन्हें शेयर भी कर पाते हैं। अब शॉपिंग की बात करें तो अमेजॉन के अलावा आप अपने टीवी पर जोमेटो ऐप को भी यूज़ कर सकते हैं। I am not sure आप अपने टीवी से ही फूड ऑर्डर करेंगे या नहीं, बट ये ऐप भी परफेक्टली वर्क कर रही थी अपने टीवी पर। मैंने इस ऐप से ऑर्डर करने का ट्राई करा एंड खाना ऑर्डर करने से लेकर डिलीवरी तक हमें इस ऐप में सभी फीचर्स परफेक्टली वर्क करते हुए मिल जाते हैं। द ओनली थिंग इज हमारे टीवी में जीपीएस का ऑप्शन नहीं होता है, सो आपको एड्रेस को मैन्युअली एंटर करना पड़ता है या फिर आप अपने सेव्ड एड्रेस में से किसी भी एड्रेस को पिक करके यूज़ कर सकते हैं। गाइस, ये ऐप्स को ढूंढने में मैंने काफ़ी टाइम स्पेंड करा है, सो यदि आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लग रहा है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और यदि आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आप इसे सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं कुछ इंटरेस्टिंग ब्राउजर्स के बारे में।
क्या आप जानते हैं हम अपने android tv पर Microsoft Edge, Opera, Firefox, Chrome जैसे सभी पॉपुलर ब्राउज़र को इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं। इन ब्राउज़र का सबसे मेजर एडवांटेज रहता है आप सिंपली अपने ब्राउज़र के अकाउंट में साइन इन करके अपने पर्सनल बुकमार्क, हिस्ट्री और पासवर्ड को टीवी के साथ सिंक कर पाते हैं। आपने भी नोटिस करा होगा टीवी रिमोट से टाइप करना इतना कन्वीनियंट फील नहीं होता। ऐसे में हम ब्राउज़र को सिंक करके किसी भी वेबसाइट पर ईमेल और पासवर्ड को ईजिली एक्सेस कर पाते हैं। अब गाइस आप अपने टीवी पर मेल्स को चेक करने के लिए जीमेल और आउटलुक जैसी पावरफुल ऐप्स को भी यूज़ कर सकते हैं। इन ऐप से हम अपने मेल्स को रीड करने के साथ डायरेक्टली इनका रिप्लाई तो कर ही सकते हैं, साथ ही हम डॉक्यूमेंट अटैच करने के लिए अपने टीवी स्टोरेज से किसी भी फाइल को पिक करके अटैच करके सेंड भी कर पाते हैं। ये ऐप परफेक्टली वर्क करती है android tv पर, जिससे ऐसा बिल्कुल फील नहीं होता कि ये ऐप android tv के लिए डिज़ाइन नहीं है। जीमेल ऐप के साथ हम आउटलुक ऐप को भी टीवी पर यूज़ कर पाते हैं and this app works perfectly. आप ऑफिस के मेल्स चेकआउट करने के साथ मीटिंग शेड्यूल को भी डायरेक्टली टीवी पर देख सकते हैं। अब एंटरटेनमेंट के लिए आप अपने टीवी पर ही सोशल मीडिया ऐप्स को भी यूज़ कर सकते हैं। हमें Instagram, फेसबुक, रेडिट जैसी पॉपुलर ऐप्स भी अपने टीवी पर इंस्टॉल करने के लिए मिल जाती है। ऑल्दो ये ऐप्स फुल्ली कंपेटेबल नहीं है, जिस वजह से हमें लेआउट प्रॉपरली विजिबल नहीं होता है, बट स्टिल हम नोटिफिकेशन, मैसेजेस, पोस्ट को चेकआउट कर पाते हैं अपने टीवी से ही। नेक्स्ट ऐप इज कैनवा। इस ऐप से आप अपने टीवी पर ही फोटोज को डायरेक्टली एडिट कर सकते हैं। इस फोटो एडिटिंग टूल में हमें फोटो में टेक्स्ट ऐड करने से लेकर फिल्टर्स, कलर, ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट जैसे काफ़ी सारे एडिटिंग फीचर्स डायरेक्टली टीवी पर यूज़ करने के लिए मिल जाते हैं। इसी के साथ हमें इसमें काफ़ी सारे डिफरेंट फोटो टेम्पलेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन भी मिलता है, जिससे आप Instagram, फेसबुक पर इंस्टेंटली फोटो को एडिट करके शेयर कर पाते हैं। व्हाट आई लाइक इज ये ऐप ऑनलाइन मोड पर वर्क करती है, सो आप अपने टीवी पर फोटो को एडिट करने के बाद अपने पीसी और स्मार्टफोन पे भी फोटो एडिटिंग को कंटिन्यू कर पाएंगे। Now last app is Coursera. इस ऐप में हमें more than 1500 video courses free of cost TV पर देखने के लिए मिल जाते हैं। आप सिंपली ऐप में लॉगिन करके सभी कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं। हम इस ऐप को स्मार्टफोन, पीसी के अलावा अब अपने टीवी पर भी यूज़ कर पाते हैं। यदि आप स्टूडेंट हैं या फिर जॉब सर्च कर रहे हैं, then I would highly recommend कि आप इस ऐप को चेकआउट करें। सो गाइस, इन ऐप्स को अपने टीवी पर यूज़ करने के लिए आप डायरेक्टली इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन लिंक से, और इन ऐप्स को आप अपने टीवी पर इंस्टॉल करने की स्टेप बाय स्टेप गाइड जानना चाहते हैं तो आप कार्ड पर क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं। So that's it for this video. I hope ये वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। You can hit like and subscribe to channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching, I will see you in the next one.